जो पानी से नहाता है वो सिर्फ लिबास बदलता है और जो पसीने से नहाता है वो इतिहास बदलता है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 19 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज के करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे। दोस्तों इस वीडियो से आपको हेल्प मिलती है तो इस वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करें। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ जो भी आपके फ्रेंड्स एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और दोस्तों एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। इस वीडियो को आप आखिरी तक बहुत ध्यान से जरूर देखा करें। तो चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हाल ही में किसे भारत के अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों भारत के अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है माधवी दीवान को, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों आपको बता दें, केंद्र सरकार द्वारा वकील माधवी दीवान को भारत की अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया गया है, यानी कि एडिशनल सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया गया है। आपको बता दें कि माधवी दीवान ये न्यायालय में सरकार का प्रतिनिधित्व करेगी सर्वोच्च न्यायालय में, और ये तीसरी महिला है जिन्हें सर्वोच्च न्यायालय में ये अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया गया है। आपको बता दें कि वरिष्ठ वकील इंदिरा जयसिंह को अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल में नियुक्त होने वाली पहली महिला थी। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें सॉलिसिटर जनरल के बारे में। दोस्तों जो सॉलिसिटर जनरल होता है अटॉर्नी जनरल के नीचे देश का दूसरे जो है नंबर का कानून अधिकारी होता है। वर्तमान में भारत के सॉलिसिटर जनरल कौन है? तो वर्तमान में भारत के सॉलिसिटर जनरल है तुषार मेहता, ये जरूर याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे आपके माइंड में सवाल आ रहा होगा कि अटॉर्नी जनरल, अटॉर्नी जनरल कौन है? देखिए दोस्तों आपको बता दें कि अटॉर्नी जनरल यानी महान्यायवादी, ये भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार होता है और सुप्रीम कोर्ट यानी सर्वोच्च न्यायालय में ये मेन एडवोकेट होता है गवर्नमेंट का, ठीक है, मुख्य वकील होता है। तो वर्तमान में कौन है महान्यायवादी attorney general of India? के के वेणुगोपाल हैं, जबकि सॉलिसिटर जनरल कौन है? तुषार मेहता। I hope अब आपको दोनों में डिफरेंस और अंतर पता चल गया होगा, तो याद रखिएगा। तो भारत का अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल किस के रूप में, अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? माधवी दीवान जी को, ठीक है। और ये याद रखिएगा कि जो अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी हैं के के वेणुगोपाल और सॉलिसिटर जनरल ये हैं तुषार मेहता, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। छिहत्तरवें वार्षिक गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में किसे सेसिल बी डीमिल पुरस्कार दो अठारह मिलेगा? तो आपको बता दें दोस्तों कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जेफ ब्रिजेस को। देखिए छिहत्तरवें वार्षिक गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में अनुभवी अभिनेता जेफ ब्रिजेस को सेसिल बी डीमिल पुरस्कार मिलेगा। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि सेसिल बी डीमिल पुरस्कार है सालाना यानी वार्षिक उस प्रति-, प्रतिभाशाली व्यक्ति को दिया जाता है जिसने मनोरंजन की दुनिया पर अस्थायी प्रभाव डाला है।
आपको बता दें दोस्तों कि जेफ ब्रिजेस हैं, इनको उन्नीस सौ चौरासी में पहली बार स्टर्मन में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए गोल्डन ग्लोब के लिए नामांकित किया गया था। ठीक है, तो याद रखिएगा छिहत्तर में वार्षिक गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में सोसिल बी डेमिल पुरस्कार किसको मिलेगा? जेफ ब्रिजेस को। ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, और बता दें आपको गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स इसकी शुरुआत हुई थी 20 जनवरी 1944 में। फर्स्ट अवार्ड कब मिला था ये? शुरुआत हुई थी 20 जनवरी 1944 में। तो ये भी आपको पॉइंट ध्यान रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यदि वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मोटिवेट जरूर किया करें, आपका प्यार सपोर्ट दिखना चाहिए। वीडियो में टारगेट लाइक्स अठारह हज़ार का, फटाफट वीडियो लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं। अगला क्वेश्चन है, किसे फिक्की का नया उपाध्यक्ष बनाया गया है? दोस्तों फिक्की का नया उपाध्यक्ष बनाया गया ये उदय शंकर को। फिक्की का फुल फॉर्म क्या है आप जान लीजिए, Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry. क्या है full form? Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry. ठीक है, उदय उदय शंकर को 2018-19 के लिए Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry का उपाध्यक्ष बनाया गया है। आपको बता दें दोस्तों कि उन्हें 13 दिसंबर 2018 को स्टार और डिज्नी इंडिया का अध्यक्ष और वॉल्ट डिज्नी एशिया प्रशांत का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। दोस्तों फिक्की का फुल फॉर्म तो मैं आपको बता दिया। फिक्की की स्थापना कब हुई थी? 1927 में फिक्की की स्थापना की गई थी। इसका फिक्की का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। फिक्की के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो फिक्की के वर्तमान में अध्यक्ष है दोस्तों संदीप सोमय। संदीप सोमय है वर्तमान में फिक्की के अध्यक्ष, और जबकि फिक्की के नए उपाध्यक्ष बन गए हैं उदय शंकर जी। ठीक है, तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry का नया उपाध्यक्ष बन गया है उदय शंकर और अध्यक्ष है वर्तमान में संदीप सोमय। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, भारत ने किस देश के साथ संस्कृत कृषि सहित चार समझौते किए हैं? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों मालदीव के साथ। ठीक है, option B option C correct हो जाएगा, मालदीव। देखिए दोस्तों, भारत और मालदीव ने 17 सितंबर 2018 को संस्कृत, कृषि, व्यवसाय और सूचना प्रौद्योगिकी में सहयोग के क्षेत्रों और वीजा की आसान सुविधा के लिए चार समझौते किए हैं। यह समझौता दोस्तों मालदीव के नागरिकों और उनके परिवारों के चिकित्सा उपचार के लिए भारत आने के लिए आसान वीजा व्यवस्था की सुविधा प्रदान करेगा। मालदीव और भारत के बीच यह वीज़ा मुक्त व्यवस्था समझौता है, तो ये आपको याद रखना है, मालदीव करेक्ट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश 1 जनवरी 2019 से बड़ी इंटरनेट और प्रौद्योगिकी कंपनियों पर अपना कर यानी टैक्स पेश करेगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रांस, ऑप्शन बी। ठीक है, देखिए दोस्तों फ्रांस जो 1 जनवरी 2019 से बड़ी इंटरनेट और प्रौद्योगिकी कंपनियों पर अपना कर टैक्स पेश करेगा। और दोस्तों आपको बता दें कि इस जो टैक्स का नाम है वो रखा गया जी ए एफ ए, ठीक है, जी ए एफ़ ए, इसका फुल फॉर्म मैं आपको बताता हूँ, जिसका नाम है गूगल, एप्पल, फेसबुक और अमेजॉन। ठीक है, गूगल, एप्पल, फेसबुक और अमेजॉन। आपको बता दें कि यह कर लगाने का उद्देश्य क्या है, सुनिश्चित करना कि वैश्विक दिग्गज यूरोप में अपने बड़े व्यापारिक संचालन पर करों का उचित हिस्सा। ठीक है, तो कौन सा देश ये एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस से बड़ी इंटरनेट और प्रौद्योगिकी कंपनियों पर अपना टैक्स पेश करेगा? ये करेगा फ्रांस। फ्रांस की कैपिटल क्या है? पेरिस। फ्रांस के वर्तमान में पीएम कौन है? प्राइम मिनिस्टर है इमैनुअल मैक्रो। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष 18 दिसंबर को। ऑप्शन बी करेक्ट है। देखिए दोस्तों, हर वर्ष 18 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है? दुनिया भर में प्रवासियों के प्रयासों, योगदानों और अधिकारों को पहचानना। 2018 का विषय क्या है, थीम क्या है अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस का, जरूर याद रखिएगा, माइग्रेशन विथ डिग्निटी। इसका थीम है migration with migration with dignity. आपको बता दें कि 1990 में इस दिन महासभा ने सभी प्रवासी श्रमिकों और उनके परिवारों के सदस्यों के अधिकारों के संरक्षण पर अंतर्राष्ट्रीय प्रस्ताव को अपनाया था। तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? 18 दिसंबर को। इसका थीम क्या है इस वर्ष का? Migration with dignity. अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जारी कॉफी टेबल पुस्तक का क्या, पुस्तक का नाम क्या है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, टाइमलेस लक्ष्मण। ठीक है, टाइमलेस लक्ष्मण। आपको बता दें प्रधानमंत्री मोदी जी ने 18 दिसंबर को coffee table book timeless Lakshman का विमोचन किया है। दोस्तों आपको बता दें कि यह पुस्तक जो प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट आर के लक्ष्मण पर आधारित है, आर के लक्ष्मण पर, ठीक है। और आर के लक्ष्मण एक इंडियन कार्टूनिस्ट, चित्रकार और विदूषक हैं। आपको बता दें कि वह टाइम्स ऑफ इंडिया में अपनी कॉलम द कॉमन मैन और अपने दैनिक cartoon strip you said it के लिए जाने जाते थे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मोदी जी द्वारा जारी कॉफी टेबल पुस्तक का नाम क्या है? टाइमलेस लक्ष्मण। हमारा अगला क्वेश्चन है, रामायण सर्किट के तहत विकास के लिए पर्यटन मंत्रालय ने कितने गंतव्य की पहचान की है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पंद्रह। ठीक है, पर्यटन मंत्रालय द्वारा दोस्तों रामायण सर्किट के तहत विकास के लिए पंद्रह गंतव्यों की पहचान की गई है। और रामायण सर्किट मंत्रालय की स्वदेश दर्शन योजना के तहत विकास के लिए पहचाने के पंद्रह विषयगत सर्किटों में से एक है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में अयोध्या, नंदीग्राम, श्रृंगारपुर, चित्रकूट रामायण सर्किट के तहत विकास के लिए पहचाने गए स्थलों में से हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने निम्नलिखित में से कहाँ पर दो नए एम्स की स्थापना को मंजूरी दे दी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों तेलंगाना और तमिलनाडु, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट है, तेलंगाना और तमिलनाडु। ठीक है, आपको बता दें केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मदुरै, तमिलनाडु और तेलंगाना के बीबी नगर में दो नए अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी एम्स की स्थापना को मंजूरी दे दी है। आपको बता दें कि एम्स प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के तहत स्थापित किए जाएंगे। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो नए एम्स कहाँ पे स्थापित किए जाएंगे? तेलंगाना और तमिलनाडु में। ठीक है, मदुरै तमिलनाडु और तेलंगाना के बीबी नगर में।
क्वेश्चन नंबर टेंथ है, किसे मुंबई इंडियंस के लिए क्रिकेट ऑपरेशंस के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जहीर खान। देखिए दोस्तों, अठारह दिसंबर को मुंबई इंडियंस ने भारतीय गेंदबाज जहीर खान को क्रिकेट परिचालन के निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। आपको बता दें दोस्तों कि उन्होंने इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल 2009, 10 और 14 में मुंबई इंडियंस का प्रतिनिधित्व किया है। आपको बता दें कि उन्होंने फ्रेंचाइजी के लिए 30 मैचों में उनतीस विकेट लिए। ठीक है? और दोस्तों मुंबई इंडियंस मुंबई में स्थित फ्रेंचाइजी क्रिकेट टीम है और इसका स्वामित्व रिलायंस इंडस्ट्रीज के पास है। तो किसे मुंबई इंडियंस के लिए क्रिकेट ऑपरेशंस के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? जहीर खान को। अब देख लेते दोस्तों, लास्ट वीडियो मैंने जो क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय कहाँ शुरू किया गया? रेलवे यूनिवर्सिटी। राइट आंसर इसका ऑप्शन डी वडोदरा, गुजरात में। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं आज का क्वेश्चन क्या है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है और आप सभी को करेक्ट आंसर जरूर लिखना है। भूपेश बघेल ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? आपको बताना है कि भूपेश बघेल किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट पूरे डिटेल के साथ आप लोग लिखिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। बहुत लोग कमेंट बहुत कम आता है। और आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे प्ले हो गया स्क्रीन में, जरूर देख लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट। डेली आप मॉर्निंग में पंद्रह मिनट का समय निकाल कर जरूर देखा करें, प्रत्येक गवर्नमेंट एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और प्लीज़ अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं, कमेंट करके हौसला जरूर बढ़ाएं हमारा, ठीक है दोस्तों। आपका ये कमेंट ही हमें हौसला हमारा बढ़ाता है, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।